हेलो दोस्तों, तो आज हम करने वाले हैं Open hearth furnace के बारे में। तो देखिए, Open hearth furnace का दूसरा नाम हमारे पास है सीमंस मार्टिन प्रोसेस। तो ये क्या है एक्चुअली में, देखिए हमारे पास पहले हमने प्रोसेस पढ़ी थी बेसेमर प्रोसेस। बेसेमर प्रोसेस में क्या कर रहे थे हम, पिग आयरन से स्टील तैयार कर रहे हैं। तो हमारे पास ये इसकी जरूरत क्यों पड़ी ओपन हर्थ, क्योंकि ये भी क्या कर रहा है, ये भी पिग आयरन से स्टील ही तैयार कर रहा है। ठीक है, पिग आयरन से स्टील ही तैयार कर रहा है, तो हमें जरूरत क्या है इसकी, ये दिमाग में आता है कि बेसेमर से चल ही रहा था काम। अब बेसेमर में प्रॉब्लम क्या आ रही थी, बेसेमर में प्रॉब्लम आ रही थी नाइट्रोजन की। तो एयर से वो नाइट्रोजन लेके वो स्टील के अंदर एंटर कर रही थी नाइट्रोजन। अब वो स्टील में जब नाइट्रोजन एंटर कर रही थी उसकी स्ट्रेंथ की प्रॉब्लम आ रही थी। तो हमारे पास वो मैन्युफैक्चरिंग में फिर वही प्रॉब्लम कि ये नाइट्रोजन आ रही है जी बार बार इसमें, तो हमारे पास जो क्वालिटी आ रही थी वो चीपर आ रही थी, क्वालिटी अच्छी नहीं मिल रही थी हमें। तो ये ऑब्वियस नाइट्रोजन हमें जो चाहिए नहीं वो चीज़ इसमें आ रही थी, इसने ये सोल्यूशन किया। ठीक है, देखिए पहले जो हमारे पास इंजीनियर थे सीमंस से, तो उन्होंने ये बनाया था, लेकिन उनमें थोड़ी सी चेंजेस लाने के बाद 1865 में, 1865 में मार्टिन ये जो इंजीनियर थे, इन सीमंस से इसके जो पेटेंट है वो लेने के बाद इन्होंने ये चेंजेस किए। उस चेंजेस के बाद, ठीक है, तो दो साइंटिस्ट का नाम है, इसलिए इसको सीमेंस मार्टिन प्रोसेस भी बोलते हैं। ठीक है, उसके बाद हमारे पास क्या हुआ, एक फाइनल हमारे पास बनी Open hearth furnace. बहुत ज़्यादा यूजेस में वर्ल्ड वाइड ये यूज़ की जाने लगी। और देखिए इसके बारे में हम थोड़ा सा पढ़ते हैं किस तरह से इस, इसकी स्ट्रक्चर है। तो ये आउटर जो पार्ट है ये सारा ये रिफ्रैक्टरी मटेरियल का बना है, ये ब्रिक्स हैं और ये क्या है, रिफ्रैक्टरी मटेरियल से बनी है। और यहाँ पे मैन होल है, यहाँ से काफ़ी बड़ा होता है, तो ये यहाँ पे एक होल है जहाँ से हम कोई ना कोई लेबर है जो इसके अंदर जाके सफाई भी कर सकता है। तो ये चार्जिंग डोर है। चार्जिंग डोर का मतलब है जहां से हमने चार्ज करना, मतलब हमें जो इसके अंदर पिग आयरन डालना है तो वो वहां से हम डालेंगे। इसके यहाँ पे देखिए तो ये ब्रिक्स है, लेकिन इसे हम बोलेंगे चेकर ब्रिक्स। चेकर ब्रिक्स मतलब हमने देखा होगा कई जगह पे स्ट्रक्चर में देखते हैं तो एक ईंट रखते हैं, बीच में खाली जगह, फिर एक ईंट रख देते हैं। ठीक है, एयर पास करने के लिए हमारे पास होते हैं ना, तो इस तरह से ये चेकर ब्रिक्स है। और ये है एक्चुअल में हर्थ। तो हर्थ एक्चुअली वर्ड क्या है, हर्थ होता है कि चूल, जैसे कहते हैं चूल्हा, तो चूल्हा है और कुछ नहीं है, लेकिन हमारे दिमाग में पता नहीं क्या लगता है हर्थ वर्ड आ गया, कोई बड़ा डिफिकल्ट वर्ड है। तो आपको जो भी इंग्लिश का वर्ड लगे पहले आप सर्च कर लीजिएगा, तो बड़ा मजा आता है, उसके बाद कुछ भी नहीं होता। वो वो हॉलीवुड मूवीज होती है, वहाँ पे हम देखते हैं कि घर के अंदर ही उन्होंने आग जलाने की जगह रख रखी थी, तो उसको हम हर्थ बोलते हैं। तो ये हर्थ है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे ये चूल्हे के सामने वाली जगह ये है।
तो होगा क्या, हमने यहाँ पे कर इफेक्ट किस तरह से प्रोड्यूस करना है, तो ये भी कौन सी है हमारे पास, ये, ये प्रोसेस भी किसी तरह से होगी कि डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आएगा, ठीक है। जो हमारे पास स्क्रैप मटेरियल है, जो हमारे पास पिग आयरन है, वो आग के डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आएगा। इसके अंदर भी यहाँ से गैस एंटर करवाते हैं। तो ये जो हमारे पास जो गैस है वो पीछे से आ रही है, वो अलग जगह पे इसको हीटअप कर रहे हैं, तो ये यहाँ से एंटर करती है और ये हर्थ, हर्थ मतलब यहाँ से अब हम हीट देंगे, ठीक है। और इसके ऊपर हमने मेटल को रखना है, पिग आयरन को रखना है। तो यहाँ से जो गैस आएगी यहाँ से घूमेगी, इसको हर्थ को मिलेगी, उसके बाद यहाँ पे गैस यहाँ पे भी जाएगी, यहाँ पे जाएगी। तो जब यहाँ से यूज होने के बाद हम यहाँ चेकर ब्रिक्स को भी गर्म कर रहे हैं, तो ये ब्रिक्स की हीट भी हमारे काम आ रही है। तो हम डायरेक्ट ये तो है ही है, गैस का भी यूज यहीं से ही कर रहे हैं, प्लस हमारे पास ये ईंटें जो है इसको भी गर्म कर रहे हैं ताकि ये हीट में काम आ सके हमारे पास, ठीक है। इन्होंने दो आइडिया लगा रखे हैं, तो हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इसके पढ़ लें। तो हमारे पास क्या है, पिग आयरन से स्टील बना रहे हैं, ठीक है, और रेवटरी फर्नेस है। तो रेवटरी क्या मतलब क्या होता है कि हमारे पास डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आ रही, हीट के साथ डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आ रही है। तो इसके अंदर क्या है, डोंट हैव फायर प्लेस, तो इसके अंदर फायर प्लेस नहीं है, अंदर कहीं भी आग नहीं जला रहे, बाहर जला रहे हैं, ठीक है। गैस और एयर चैम्बर का हम यूज कर रहे हैं। तो checker work of silicon bricks, तो हमारे पास ये जो चेकर ब्रिक्स है ये क्या है, स्पेशली सिलिकॉन मटेरियल हमने यूज किया हुआ है, तो ये सिलिकॉन मटेरियल आपने यूज किया हुआ है। देखिए pig iron fed through charging door, यहां से हम क्या करेंगे, पिग आयरन डाल देंगे। देन टेम्परेचर अटेन्ड, कितना टेम्परेचर अटेन करता है, 1600 से लेके 1650 डिग्री तक ये टेम्परेचर अटेन कर पाता है, ठीक है। तो यहां से जब गैस आएगी तो हो गया क्या, waste hot gases pass through checker bricks. तो जैसे मैंने पहले बताया, तो वेस्ट जो हमारे पास गैसेस हैं वो यहाँ पे जाएंगे, ओके। अब देखिए, अब इसके अंदर फायदा क्या मिलेगा हमें, हमने इसके अंदर से इम्प्योरिटीज निकालनी है। जैसे मैंने आपको बेसेमर प्रोसेस में बताया था कि हमने इम्प्योरिटीज को अलग करना है। अब इम्प्योरिटीज किस तरह की है, हमारे पास सिलिकॉन हो गया, कार्बन हो गया, ये हमारे पास फॉस्फोरस हो गया, तो ये इम्प्योरिटीज हम निकालना चाहते हैं। तो ये जब हमारे पास गैस यहाँ से आएगी तो ये क्या करेगी, इन सब के ऑक्साइड्स बना देगी। जब ऑक्साइड बना देगी तो ये ऑक्साइड बन के निकल जाएंगे। जैसे कार्बन है तो कार्बन, इसका कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है, सिलिकॉन डाइऑक्साइड, तो फॉस्फोरस ऑक्साइड्स, तो ये सारे बन के निकल जाएंगे। तो ये यहाँ से निकल जाते हैं, ठीक है, ये हो गया। और क्या है हमारे पास, उसके ये इंप्योरिटी निकालने के बाद हमारे पास रह बन क्या गया, अब बन गया हमारे पास एक आयरन जो क्या प्योर है, इसके अंदर इंप्योरिटीज नहीं है। लेकिन अब, अब हम अपनी डिजायर्ड क्वांटिटी, हमें जितना कार्बन इसके अंदर ऐड करना है क्योंकि स्टील क्या है, 2% तक कार्बन डालना है बस, उसके ज़्यादा, उससे ज़्यादा डालोगे तो वो क्या बन जाएगा, कास्ट आयरन बन जाएगा। तो हमें क्या करना है, उससे कम डालना है, लेकिन डिजायर्ड क्वांटिटी। मैंने पहले भी बताया कि 1.5 और 1.52 में भी इतना भी डिफरेंस अगर कार्बन का डालते हो तो आप हमारे पास जो स्टील की क्वालिटी बनेगी वो अलग-अलग बनेगी। तो इतना ज़्यादा क्रिटिकल है कार्बन। तो परसेंटेज देखो कितना कम, 1.5। सोच के देखो, हमारे पास 1 किलो हमारे पास अगर, अ, टोटल स्टील है तो उसमें सिर्फ एक पॉइंट, अ, पाँच परसेंट कितना कम हो गया, तो ग्रामों में आ गया, ठीक है, अ, 10-11 ग्राम के पास हो गया। तो इतना कम डालने के बाद, इतना कम डालना है तब हमारे पास ये स्टील बन जाता है, ठीक है। तो मेजर क्वांटिटी हम डाल देंगे किसकी, फेरो मैग्नीज की। फेरो मैग्नीज अब डाल देंगे, ठीक है। कितना डालना है कितना नहीं वो क्वालिटी के डिपेंड करना है, हमने पहले कैलकुलेशन करनी है, उतना हमने डाल देना है, ठीक है। ये हो गया। फर्नेस लाइनिंग एसिडिक और बेसिक डिपेंड्स ऑन फॉस्फोरस। तो ये जो फर्नेस की लाइनिंग है ये सारी, तो वो एसिडिक होगी या बेसिक, डिपेंड्स किस पे करेगा, फॉस्फोरस। अगर तो फॉस्फोरस नहीं है तो हम एसिडिक रखेंगे, इसके अंदर फॉस्फोरस नहीं है तो, अगर फॉस्फोरस है तो बेसिक लाइनिंग इसकी रखेंगे, ठीक है। इसके लिए आपको समझना है तो बेसिक में मैंने समझा रखा है, तो वहाँ पे आप समझ सकते हैं। तो यही प्रॉब्लम थी, तो फॉस्फोरस नहीं निकल रहा था। जब फॉस्फोरस नहीं निकल रहा तो हमने इसकी लाइनिंग चेंज की थी, और ये बेसिक लाइनिंग लगाने के कारण क्या हुआ, फॉस्फोरस भी रिमूव होना शुरू हो गया था, ठीक है। तो हमारे पास आयरन में फॉस्फोरस रिमूव हो गया था। तो देखिए better quality steel than Bessemer process. अब क्वालिटी जो है बेसेमर से अच्छी बनने लग गई थी, ठीक है, क्वालिटी बेटर होनी हो लग गई थी। तो क्वालिटी बेटर मिलेगी तो फायदा ये है हमें। तो देखिए और क्या है, 95% आउटपुट मिलने लगी, आउटपुट बढ़ने लगी, आउटपुट बढ़ेगी तो चीपर बनेगी चीज, ठीक है। Less loss of iron, iron का लॉस बेसेमर में ज़्यादा होता था, तो इसमें लॉस जो है 4% ही होता है। तो आयरन का लॉस लाइक क्यों गर्म कर रहे हो ना यार, गर्म करोगे तो लॉसेज होंगे उसमें, लॉसेज जो होंगे आयरन के वो 4% ही हैं इसमें, ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम, सबसे बड़ी प्रॉब्लम, सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये स्लो बहुत है। जो जहां जो काम बेसेमर ने 20 मिनट में करना है, ये 6-6 घंटे लगा देता उस चीज को। लेकिन इसके साइज बड़ा है, क्वालिटी अच्छी है, क्योंकि अगर कोई चीज़ हमें जल्दी मिल रही है लेकिन क्वालिटी नहीं मिल रही तो फ़ायदा क्या, ठीक है। उसको आप रे-, रेलवे लाइंस बनाने में यूज़ ही नहीं कर पा रहे हो तो फ़ायदा क्या। तो हमें क्या है, लेकिन फिर भी फिर ये प्रॉब्लम बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी। तो ये देखिए काफ़ी टाइम ये इसका यूज़ करते रहे, पूरा all over the world use करते रहे हैं, ठीक है। लेकिन अब धीरे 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 क्या हुआ उसके बाद, ठीक है, काफ़ी साल चलाने के बाद ये क्या हुआ, 1990 के पास वहाँ पे आने के बाद इलेक्ट्रिक हमारे पास फर्नेसेस आनी शुरू हो गई। जब इलेक्ट्रिक आने शुरू हो गई तो वही बात, जैसे पुराने टाइम में जो हमारे पास यूज़ करते थे टीवी, तो इलेक्ट्रॉनिक आ गए, हमने वो छोड़ दिए, एलसीडी आ गई तो पुराने टीवी छोड़ दिए। तो जब इलेक्ट्रिक आए तो बेचारे को इसको किसी ने नहीं पूछा, तो धीरे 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 सबने बंद करना शुरू कर दिया। ऑलमोस्ट 1990 के बाद ये बहुत कम हो गया। तो रिसेंटली ये 2010 के पास पास सब ने ऑलमोस्ट सब ने ख़त्म कर दिया इसका यूज़। तो ये इस तरह से है, Open hearth furnace है, यहाँ पे हमें स्टील मिल जाता है और स्लैग के रूप में हम क्या कर देते हैं, इम्प्योरिटीज़ को रिमूव कर देते हैं। आई होप कि आपको ये चीज़ समझ आई होगी। तो एक स्टोरी की तरह समझो इसको, स्टोरी की तरह समझोगे तो सब कुछ मज़ा आने वाला है, नहीं तो कुछ भी मज़ेदार नहीं लगता। हमें लगता है कि ये किस तरह से हम इसको यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, अब अब थोड़ा सा आप का देखते हैं कि नॉलेज आपके पास कितनी है। स्टील एक कार में, एक कार है हमारे पास, ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, कितने परसेंट उसमें स्टील यूज़ किया जाता है, कितने नॉर्मली ये एक कोई एग्जैक्टली वैल्यू नहीं होगा, एक वेरिएबल वैल्यू होगा। तो देखते हैं कितने स्टूडेंट्स को पता है इसके बारे में, एक कार के अंदर कितने परसेंट स्टील यूज़ होता है, ये आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और मेरी बनाई और ज़्यादा वीडियोस देखना चाहते हैं तो यूट्यूब के सर्च बॉक्स में लिख दीजिए टॉपिक का नाम और साथ में लिख दीजिए gear institute. अगर उस टॉपिक पे मैंने वीडियो बनाई है तो आपके सामने आ जाएगी। Thank you, thank you so much.